अई मान्याह सौस्कृता नुरागिनह श्रोता रहा नमो नमहा स्वाकत मत्रभवताम सर्वेशाम गीर्वान भारती इत्यत्त स्याम सौस्कृत पत्रिकायाम श्रोता रहा गेयता चंदो बद्धता इती सौस्कृत काव्यस्य वैशिष्ट्यम अनुष्टुब गायत्री इत्यादीनी नैकानी चंदाउसी सौस्कृते प्रचलंती चंदश्यास्त्रस्य ध्यानम अतीवा आवश्यकम काव्य रचनायाह कृते अध्यप्रभृती वयं चंदसी इती एकस्याम वार्ता मालायाम चंदश्यास्त्रस्य परिचयम श्रोनमह डौक्टर श्रिनन्द बापट महोद यही श्रुयन्ताम तरही अस्याह वार्तामालायाह प्रथमाम वार्ताम चंदसी जुद्धमातिहि अस्माकीनस्य प्राचीनतमस्य वेदवांग्मयस्य अध्येननं जिद्न्यासव सुषकतया कुर्वीरन इती दुशा यानी शड् वेदांगाने प्रनीतानी तेशु अन्यतमं चंदश्यास्त्रन रुशिना पिंगलेन अथवा पिंगलनागेन प्रणीतस्य तस्य वेदांग भूतस्य चंदश्यास्त्रस्य मंगल श्लोकोयं यदा ही मानवो वानीम अलभत तदा किल सतिर्यक सुरिष्टिरिव धनीन्स्म कुरूते अथ शनई शनई स्वकियाम संस्कृतिम अरचायत आखेट संकलनात्मकं स्वकियं जीवनं परिहाय कृशिपाशुपाल्यं हस्तयांत्रिकं उत्पादनं वनिज्याम वा प्रारेभे परिवारं स्मरचयती ग्रामं खेटं नगरं वा अधिवसती एतस्मिन्य वकाले मानवी या भाषा जनिम लेभे ययाही ससर्वेभ्य प्राण्यंतरे भ्यह विशिष्यते इदानी मपी वरनाह, अक्षराणी, शब्दाह, शब्दसमूहाह, वाक्यानी, समासाह इति विस्तारं अगमयत सस्वकियां भाषां जीवन व्यवाहर क्रमेपी तेन अनुभूता जटिलता व्यवहारानांच स्मरनस्य प्रासंगि कतापी अथ तदैव सप्रकृति गतानां, चमतकारानां, जीवनस्य च अनुभवानां निवेदनम अपिस्म करतु कामयते निवेदनम इदम, स्मरनंच केवलं करतु करमक्रियापद युक्तानां, गद्यवाक्यानां आकारं संधत्ते तरही कठिनम तत्स्मरनाय, नीरसंच श्रवनाय यदिचे पुनह, पद्यमयं वाक्यं श्रणोति जनह, सतत सुषकतया स्मरेदपी, अन्यान सुरसतया निवेदएदपी इथम समारंधाश चंदो मया पद्यवन्था चंद इती शब्दोयं चदी धातोर निश्पद्यते चंदश्यब्दस्य चादनम, आवरणम, रक्षणम, आनंदनम इती विविधा अर्था सर्वे प्यते चंदश्यास्त्रे विध्यंते यतोही चंदो वक्तव्यं बद्नाती दूशके भ्यो रक्षती, श्रावके भ्यो मोदंच प्रसारयती वेदवानमयस्य प्रारंब भूतानां सम्वितानां रचनां बहुशस्चंदो मयी एव तत्रापी तदाध्यो रुग्वेदः पूर्णतया पध्यमय एव सामवेदस्तु संगीत स्वरूपह यजुर्वेदः पुनह गध्यपध्यमयो मिश्रह द्रश्टाही महर्षिभि मंत्रा निवध्धा विविधेशु चंदस्चु गायत्री, जगती, त्रिष्टुब, अनुष्टुब आधिशु तत्रप प्रथमं गायत्री चंदः पश्याम रग्वेदस्य आध्यो मंत्रो गायत्री चंदसे निवर्था अग्निमेले पुरोहितं यद्न्यस्य देवं रत्विजं होतारं रत्नधातमं इती तत्र अग्निमेले पुरोहितं यद्न्यस्य देवं रत्विजं होतारं रत्नधातमं इती त्रयो भागा इमें पध्यभागा हा पाद इति सव्ध्यया अभिधी यंते अग्निमेले पुरोहितम इति प्रथमः पाद हा यद्यस्यदेवं रत्विजं इति द्विती यहा होतारं रत्नधातमं इति चत्रती यहा अथ यद्यभी पाद इति सव्ध्यया चतुर्थाउशं दर्शयती तथापी अत्र सातुर्थी यहाउशं एव दर्शयती पध्यभागा हा इत्येव तस्य अर्था हा संतिही प्रत्यकस्मिन पादे अश्टव अक्षराणी यह नही चत्वर्विवशत्यक्षरा आत्मकमिदं गायत्री चंदा हा तस्य लक्षणंच त्रिपदा अश्टाक्षरा गायत्री इती अश्यच पुनर गायत्री चंदसख प्रभावस्तादुशा हा जैन तस्मिन रचिता मंत्रा अपि चंदसो नामना एव विख्याताहा रग्वेदस्यत्रतीय मंडलस्थो सवितुर देवताको मंत्रह तत सवितुर वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमही धियो योनक प्रचोधयात इती नवयं तम सावित्री मंत्र इत्युक्ते सवितुर देवस्य मंत्रह इती अभिजानी महे अपितु गायत्री इत्येव विद्महे नहीं विशेशोयं केवलं वैदिकच्छंदसाम अपितु लवकिका नामा पिवृत्ता नाम अभंगह, आर्या, साकी, दिंडी, कामदा इत्यादीनी छंदो नामानी स्वकी य सौध्या भ्याह एधित्वा वाग्मय प्रकारं दर्शेंती ब्राहन ग्रंथेशु आरण्यको पनिशत्सुच दुरुष्यंते नाना चंदः प्रणीता आह गाथा हा एभ्यो वैदिके भ्याह एव छंदो भ्याह प्रणीता नी कविभिर लवकी काने उरत्ता नी आदि कवेर वाल्मी के रचना नाम आर्शम महा काव्यम रामायणं तत कथाया प्रारंभाह नाम श्लोकत्वम आगत शोकह एव मा निशादप प्रतिष्ठाम तवम अगम शाष्वती समाह यत क्राउंच मिथुना अदेकं अवधी काम मोहितं इती उत्तर रामचरितस्य नाटकस्य अरचाईता भवभूति ही श्लोकमे मम रणयती नूतनस चंदसाम अवतार इती सत्यमेव वैदिकस्य अनुष्टुप चंदसाह नूतनयम अवतारो लवकिकाह नखलु सर्वता वेदवांगमयस्य पश्चादेव आरशम लवकिकंच वांगमयम अवतीरणं रमायनाम जय भारतम पुराणानी वाको वाक्यम इत्यादीनाम रचना चंदोवध्धा वैदिकानाम चंदसाम नूतनम लवकिकंच रूपमिदम वृत्तानी इती ख्यातचरम चंदसा स्वरास्तावन नसंती लवकिकेस मिन वृत्तगते वांगमय लवकिकानाम वृत्तानाम पुनर मात्रा वृत्तानी अक्षरगण वृत्तानी इती प्रकार द्वयम भवती यत्र श्लोकपाद एकस्मिन विद्यमानाना मात्रानाम संख्या आहत्यनिष्चिता नपुनस्तासां क्रमाह तानी मात्रा वृत्तानी यत्र आर्या गीतिही उपगीतिही इत्यादीनी यत्रपुनर मात्राणां संख्याया साखन सुनिष्चित स्तासां क्रमोपी तानी अक्षरगण वृत्तानी यथा इंद्रवज्रा वसंत तिलका मंदा क्रांता शार्दूलविक्रीडितं इत्यादीनी इमानी नामानी सुपरिजितान्येव सर्वेशाम इतिमन्ये व्यास वाल्मिकी सद्रुषई ही आध्यरुशिवी समत्कीरणे वांगमय मनव यई सूत्रमिव स्वरचना गतिर विहिता ते अश्वगोश भास कालिदास भारवी भवभूती सद्रुक्षा कवया है तानी वृत्तानी प्रायो जयन इत्यापी ख्यातमेव तत्रमात्रा वृत्तानी इत्युक्ते किमिती इधानें पश्यामाः वयं अ इ उ र इति स्वरान वदामाः आ इ उ र इत्यादी नपी कस्तत्र भेदह इति चे अ इ उ इ उ इत्यादयह लगुना कालेन उच्चारियंते आ इ उ इत्यादयश अधिक समयेना अथा इते लगुकालका स्वराह रस्वा इति कत्यंते दीर्ग कालकाष्च दीर्गा आयती रस्वास्य एका मात्रा भवती दीर्गस्य पुनर द्वे यदाच कम पी दूरादा हुयामो वयं तदा तस्य नामनी स्थितम किम पी एकमवा अक्षरम दीर्गतरम उच्चारायामाः यथा हे राम सीते इत्यालि, इदम दीरगतरं उच्चारणं प्लतं इति वर्नितं शास्तरकारेही रस्व दीरग प्लता स्वरा एव भवंती, व्यंजनानि पुनर अर्धमात्रामेव संधधते एताद्रुग एक द्वित्री मात्रायुतं अक्षराणां समुच्यात्मकं भवती मात्रावृत्तं तद प्येश श्लोको भिगीता एक मात्रो भवेध रस्वो द्विमात्रो दीर्ग उच्यते त्रिमात्रस्तु प्लतोद्नेयो व्यंजनन चार्ध मात्रकं इति अथक अधाचित अक्षरां तरप प्रभावेण रस्वान्यप्य अक्षराणी दीर्गत्वं भजन्ते तरही दीर्गम अक्षरं किम इति पश्यामाह तत्रकथ्यते संयुक्ताध्यन दीर्गम सानुस्वारं विसर्ग सम्मिष्रं विद्नेयम अक्षरम गुरु पादान तस्थम विकल्पेन इती तरही यद अक्षरम स्वयमेव स्वरतो दीर्गम भवती आ, ई, उ, ए, आ, आ, ओ, आउ, इत्यादी तत दीर्गम नतत्रशंका लेशोपी यस्माच्चा अनंतरं सन्युक्तम अक्षरम मराठी भाषया जोडा अक्षर इती सन्युक्तम अक्षरम भवती तर दीर्गम भवती तथाईव अनुस्वार युतं विसर्ग युक्तंच दीर्गन जायते श्लोक पादस्यांते विद्यमानं रस्वमप्य अक्षरं दीर्गा यते विकल पेन तत्र रस्वम अक्षरं लगु इति कथ्यते ल इति लगुरू उपेनच दर्श्यते दीरघंच गुरु इती वर्न्यते ग इती लगुरु उपेनच यता वश्यकां निर्दिश्यते तदुच्यते जेयो लगुर लकारोत्र गकारश्य गुरुर मताह इती छंदो विशयनीम प्राथमिकी मिमां वारतां इहै वस्थगयाम आईदानीं अग्रिमे अवसरे पुनर मिला महा सरे रात्राउं नव वादने नमो नमहा